हेलो दोस्तों, आज हम अगेन बात करने वाले हैं एक शेयर से रिलेटेड जिसका नाम है वास्कॉन इंजीनियरिंग लिमिटेड। क्या इससे पहले इस शेयर से रिलेटेड वीडियो बनाई थी तो एक बार हम अपनी साइट पे जाते हैं और एक बार देख लेते हैं। ओके, और फिर यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर इस पर्टिकुलर शेयर में कुछ हो सकता है या नहीं। तो यहाँ पर देखिए पाँच महीने में हुआ पैसा डबल। तो पाँच महीने पहले जब एक साल पहले यहाँ पर वीडियो बनाई थी तब अच्छे खासे यहाँ पर शेयर भागता हुआ नजर आया था, ठीक है, डबल होता हुआ नजर आया था। यहाँ पर देख सकते हैं कि नौ महीने पहले चालीस रुपये वीडियो बनाई थी और चालीस रुपये से आप देख सकते हैं कि शेयर कितने रुपये पे जाता हुआ दिखाई दिया, नाइन्टी टू। तो अच्छा खासा मोर देन हंड्रेड परसेंट के रिटर्न बने। और उसके बाद आप देख सकते हैं शेयर दोबारा लगभग फिफ्टी रुपीज़ के आसपास आ गया है, सिक्सटी रुपीज़ पर आ गया है। तो क्या करना चाहिए? ओके, साठ रुपये पे क्या अच्छा नज़र आता है, यहाँ से गिर सकता है या भागता हुआ नजर आएगा, उस सब चीज़ से रिलेटेड हम बातें करेंगे। बट उससे पहले हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि I am small cap investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट और नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, हम यहाँ पर छोटे छोटे शेयर से की एनालिसिस करते रहते हैं, हम आपको छोटे छोटे शेयर बताते रहते हैं ताकि आप वहाँ से सीख सके, ठीक है। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, और अगर आप चाहो सीख सकते हो कि कैसे मैं अलग अलग शेयर आपके सामने पेश करता रहता हूँ और वो शेयर वहाँ से डबल ट्रिपल होते हुए नजर आते हैं, वो सीख सकते हो। यहाँ तो आप यहाँ पर double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, यहाँ पर इन नंबरों को नोट करिए। Basics to advance technical research, fundamental कब लेना है, कब बेचना है, क्यों लेना है, क्यों बेचना है। थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग दी जाएगी। पच्चीस हज़ार रुपये का कोर्स है। एक बार कोर्स किया तो बस कंडीशन ये है कि एक साल अच्छे से जो पढ़ाया जाए उसकी तरफ ध्यान देना है, उसके बेस पे एनालाइज करना है, फिर आपको आपको किसी की जरूरत नहीं पड़ेगी। Strategy use in stock market, online note सब कुछ आपको दिया जाएगा। बाकी किसी को साथ में काम भी करना है तो इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करें और साथ में आप हमारे साथ काम भी कर सकते हैं। पोर्टफोलियो बड़ा हो तो और अच्छी बात है। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं, वास्कॉन इंजीनियरिंग की बात करते हैं। तो यहाँ देखिए सबसे पहले वास्कॉन इंजीनियरिंग लिमिटेड एक कंस्ट्रक्शन इंजीनियरिंग कंपनी है, operating in real estate sector, ठीक है। और रियल एस्टेट सेक्टर किस तरीके से भाग रहा है वो बताने की जरूरत नहीं है। बात करें कंपनी तो लगभग 200 प्लस प्रोजेक्ट एग्जीक्यूट कर चुकी है, है ना। अच्छा खासा कंपनी का काम है। यहाँ पर आप देखेंगे अलग अलग ये मील्स और अलग अलग प्रोजेक्ट यहाँ पर बनाती रहती है। इनकी वेबसाइट पर जाएंगे तो आपको यहाँ पर समझ में भी आ जाएगा कि कंपनी यहाँ पर कितने प्रोजेक्ट बना चुकी है, क्या यहाँ पर काम हो रहे हैं। यहाँ देखिए लगभग 50 मिलियन स्क्वायर फुट का प्रोजेक्ट ये डिलीवर कर चुकी है। यहाँ पर देखिए तो अच्छा खासा एक्सपीरियंस है और इंडिया के मोस्टली सारे राज्यों में यहाँ पर ये कंपनी काम करती हुई नजर आती आती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं अडानी से लेके सारी बड़ी बड़ी चीज़ों को ये बनाते हुए नजर आए हैं, ठीक है। तो अच्छी खासी रियल एस्टेट और उसमें कंपनी का बोलबाला है और अच्छा खासा कंपनी काम भी करती हुई नजर आती है। अब बात करते हैं आगे की, और ज़्यादा जानना है कंपनी से रिलेटेड तो यहाँ पीपीटी वगैरह पढ़ लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। मार्केट कैप तेरह सौ छत्तीस करोड़ रुपए का है, स्मॉल कैप शेयर है और हमारे चैनल का नाम भी स्मॉल कैप है, तो इसलिए हम स्मॉल कैप ही हमारे चैनल का नाम है ताकि हम छोटे छोटे शेयर आपके सामने लाते रहे। पी की बात करें तेरह का पी है, इंडस्ट्री का पी चौबीस का है, तो अभी भी शेयर सस्ता नजर आता है, ठीक है, बट स्टिल पी के बेस पे काम नहीं करता है, मैं हमेशा बताता हूँ। आर ओ सी आर ओ ई ठीक ठाक नहीं है, नॉर्मल है। बात करें कंपनी की तो यहाँ पर देखिए 20% का यहाँ पर डेट है, जो कि मामूली सा डेट है। फेस वैल्यू 10 की है, आगे चल के स्प्लिट भी मिल सकता है। डिविडेंड कंपनी यहाँ पर देती हुई नजर आती है। 93 का हाई लगाया है, 60 रुपीज पे शेयर चल रहा है और 42 रुपए की बुक वैल्यू। ओके, यहाँ पर बात करते यहाँ पर और चीज की तो प्रमोटर्स के बाद लगभग 31.62% के शेयर हैं, जो कि थोड़ी सी हिस्सेदारी पहले बढ़ाई थी तो अब यहाँ पर वो घटा लिया है। यहाँ पर बात करें एफ आईज की, एफ आईज ना के बराबर है, डी आईज है नहीं, है ना। पब्लिक की बात करें, पब्लिक का 68% के शेयर है जो बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं, बट उनमें भी देखेंगे एच एन आईज और कुछ बड़े बड़े इन्वेस्टर है जो यहाँ पर आए और कुछ वेल्थ ट्रस्टीज हैं, उन्होंने यहाँ पर हिस्सेदारी इसी पर्टिकुलर क्वार्टर में ली भी है, ठीक है। तो इसे हमें यहाँ पर नजरअंदाज करना नहीं है। बात करते हैं और कुछ चीज़ की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी के बाइंग सेलिंग चलती रहती है। कुछ डेजिग्नेटेड पर्सन मतलब एम्प्लॉयज वगैरह होंगे या जानकार होंगे प्रमोटर्स के, वो यहाँ पर आ, लगातार बेचते हुए नजर आए हैं दिसंबर में, फैम में, है ना। यहाँ पर बात करें बाइंग सेलिंग यहाँ पर चलती रहती है। ब्लॉक डील यहाँ पर देख सकते हैं और यहाँ पर देखिए आ, कुछ फंड है उन्होंने भी यहाँ पर अच्छी खासी यहाँ पर जनवरी में सितंबर में बिकवाली यहाँ पर करी है कुछ ने, ठीक है। तो इस चीज़ को हमें यहाँ पर देखना भी है कि यहाँ पर बिकवाली भी हो रही है। और चीज़ें यहाँ पर जान लेते हैं कंपनी से रिलेटेड, सब चार्ट देख लेते हैं। तो यहाँ पर चार्ट समझ में आएगा कि कभी ये शेयर लगभग लगभग दो सौ रुपये के आसपास ट्रेड किया करता था, उसके बाद गिरावट और शेयर यहाँ पर भागता हुआ नजर आया और अभी दोबारा यहाँ पर थोड़ा सा गिरता हुआ नजर आ रहा है। तो क्या ये अपॉर्चुनिटी है गिरावट की? 93 से 60 रुपीज पर आ गया। अगर हम बात करें तो लगभग लगभग ये शेयर में कितने परसेंट की गिरावट हो गई है, लगभग अगर देखें तो 42% पे गिरावट हुई थी और अभी लगभग 35% की गिरावट पे ये ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। वो हम चार्ट से रिलेटेड बातें करेंगे। कंपनी के नंबर की तरफ थोड़ा गौर फरमाते हैं तो समझ में आएगा कंपनी यहाँ पर अच्छा खासा ईयरली और क्वार्टरली बेस पे नंबर प्रेजेंट कर रही है। सेल्स प्रॉफिट की बात करें दोनों ईयरली क्वार्टरली बेस पे अच्छे खासे है। कंपनी का नेट प्रॉफिट की बात करें वो भी अच्छा नजर आता है और ईपीएस भी बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। बट नेक्स्ट क्वार्टर थोड़ा सा यहाँ पर हो सकता है कि चैलेंजेस वाला हो। ईयरली बेस पे बात करें कंपनी का तो यहाँ पर देख सकते हैं कंपनी ठीक ठाक परफॉर्मेंस कर रही है। पहले तो बीच में बिल्कुल ही गिर गया था, बट वहां से अगर देखें तो बाउंस बैक करते हुए नजर आई है 2021 के बाद। नेट प्रॉफिट भी कंपनी का यहाँ पर पॉजिटिव दिखाई दे रहा है और रिजर्व्स कंपनी के लगातार बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं और बोरोइंग कम होती हुई नजर आ रही है, ये भी एक अच्छा साइन है। इन्वेस्टमेंट 82 और कैश की बात करें कंपनी का थोड़ा बहुत कैश भी पड़ा हुआ है। तो ओवरऑल अगर देखें तो बैलेंस शीट ठीक ठाक नजर आती है, ठीक है, इतने अच्छी भी नहीं है तो इतनी बेकार भी नजर नहीं आती। और कुछ चिंता का विषय ये है कि कुछ फंड यहाँ पर एग्जिट करते हुए नजर आया, जो कि अच्छा अच्छी बात नहीं है। राइट इशू भी पहले यहाँ पर आया है, इस चीज को भी आप देख सकते हैं यहाँ पर, और डिविडेंड वगैरह कंपनी यहाँ पर देती रहती है। बात करते हैं यहाँ पर और कुछ चीज से रिलेटेड, ठीक है, कि कंपनी यहाँ पर एग्जैक्टली कर क्या रही है। बट उससे पहले रिक्वेस्ट करेंगे कि I am small cap investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें, वीडियोस देखें, सीखें और यहाँ पर हमारे कोर्स को ज्वाइन करके सीख सकते हैं और साथ में काम भी कर सकते हैं। Thank you so much. आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर देखिए वास्कॉन इंजीनियरिंग, तो यहाँ पर हाई बनाया, ठीक है, अच्छा खासा शेयर भागता हुआ नजर आया, चालीस रुपए से इस शेयर को यहाँ पर हम बता रहे थे और उसके बाद यहाँ पर एक नॉन स्टॉप तेजी होती हुई नजर आई। ठीक है, और अभी यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये शेयर कभी, जैसे कि मैंने बात करी थी, लगभग लगभग दो सौ रुपये के आसपास यहाँ पर ट्रेड किया करता था, उसका गिरावट बाउंस बैक, और इसने एक हाई भी निकाला था। ठीक है, तो अभी इसे की बात करें तो देखिए एक रीटेस्ट, सपोर्ट को रीटेस्ट करके ना दोबारा ऊपर की तरफ जा रहा है। तो क्या यहाँ पर शेयर लगातार भागते हुए नजर आते हैं? देखिए गिरते भी है बीच में। मुझे लगता है कि यहाँ से थोड़ी सी अब कंसोलिडेशन, चार्ट थोड़ा सा नेगेटिव हो गया है, तो अभी जल्दबाजी करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर थोड़ा सा कंसोलिडेशन हो सकता है। ठीक है, एक दो तीन महीने का, चार महीने का कंसोलिडेशन इसे होने दीजिए। दोबारा कंपनी जब अब अर्निंग के साथ यहाँ पर आएगी तो मुझे लगता है आ, उस टाइम इस पर्टिकुलर शेयर में एक एंट्री बनेगी और उस टाइम जब आप इसमें एंट्री बनेगी, यहाँ पर बनेगी तो एक बार कोशिश करूंगा वीडियो बनाने की। बट जिस दिन भी ये शेयर अपने हाइस को निकालेगा 93 को, उसके बाद यहाँ पर समझ लीजिएगा कि दो सौ रुपये का जो लेवल था ना, वो डेढ़ सौ के रुपये के लेवल को यहाँ पर टच करता हुआ नजर आएगा। बट अभी टेक्निकली यहाँ पर वीक नजर आता है, है ना। अगर कोई यहाँ ये शेयर अगर फिफ्टी एट का लेवल टूटता है ना तो सीधे फिफ्टी और फिफ्टी का लेवल टूटता है तो और नीचे आता हुआ दिखाई दे सकता है। तो अभी यहाँ पर चार्ट भी अच्छा, कहीं कहीं ये कैंडल पॉजिटिव नजर आती है, बट मार्केट की सिचुएशन और सब कुछ देखते हुए अभी यहाँ पर हाथ डालना मतलब हाथ जलाना होगा। तो बाय स्टिल अगर कोई यहाँ पर कोशिश भी कर रहा है तो अपना स्टॉप लॉस को जरूर ध्यान में रखे। 57.5 रुपीज़ है ना, ये एक स्टॉप लॉस बनता है, इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। अगर यहाँ से गिरा तो और नीचे आ सकता है, अदरवाइज कंसोलिडेशन मुझे नजर आता है यहाँ पर इस पर्टिकुलर जोन में। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, सिंपली सीखने के पर्पज से आपको यहाँ पर चीजें बताई जा रही है। Thank you so much, God bless.